नमस्कार दोस्तों, धर्म रहस्य चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम दर्शकों के प्रश्न और उत्तर श्रृंखला में हिंदू sanatan dharma के विभिन्न प्रकार के रहस्यों के विषय में प्राप्त करेंगे और ये बातें ऐसी हैं जिनके माध्यम से हम यह जान सकते हैं कि प्राचीन समय में हमारा sanatan dharma कितना अधिक वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखता था। इसमें संख्या के आधार पर जो भी रहस्य sanatan dharma में बताए गए हैं कि इस संख्या का यह अर्थ है और इस बात का यह अर्थ है, यह सभी आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर हम सबसे पहले बात करें तो समय यानी टाइम, इसकी गणना भी हमारे हिंदू sanatan dharma में बहुत पहले से ही ऋषियों और मुनियों ने अनुसंधान के रूप में कर रखी थी। आज की जो पद्धति है वो सेकंड से शुरू होती है और घंटे और दिनों तक जाती है, लेकिन हमारी जो वैज्ञानिक पद्धति थी sanatan dharma की, वहां पर यह टाइम बहुत ही छोटे स्तर से शुरू था, यानी कि सेकंड का भी बहुत छोटा हिस्सा। आपने एक mantra सुना होगा माता से संबंधित, कला काष्ठादिका काल रूपिणी, यानी कला और काष्ठा। जो काष्ठा शब्द आता है माता की आ, साधना के समय में, तो काष्ठा का मतलब होता है सेकंड का चौंतीस हजारवां भाग। तो आप समझ लीजिए कि एक काष्ठा के बराबर इतनी अधिक सटीक और नीचे की गणना वैज्ञानिकों के रूप में ऋषि मुनियों ने की थी। तो काष्ठा जो होती है वो सेकंड का चौंतीस हजारवां भाग होता है, यानी एक सेकंड का भी चौंतीस हजारवां भाग। अब उससे बड़ी संख्या होती है एक त्रुटि, ये सेकंड का तीन सौवां भाग होता है। दो त्रुटि बराबर एक लव माना जाता है और एक लव बराबर एक क्षण होता है। इसी प्रकार तीस क्षण का एक विपल माना जाता है और साठ विपल का एक पल माना जाता है। जब साठ पल बीत जाते हैं तब एक घड़ी बनती है जो कि 24 मिनट की होती है आज की।
अर्थ के संदर्भ में। इसी प्रकार 2.5 घड़ी यानी ढाई घड़ी एक होरा माना जाता है, यानी एक घंटा। ज्यादातर पुराने समय में जो भी तांत्रिक साधना या साधना की जाती थी उस वक्त समय का अंतराल लिखा जाता था। इसी प्रकार लिखते थे कि हमें एक घोरा में करना है या एक घड़ी में करना है या कितने विपल में या लव में या त्रुटि में हमें ऐसा ऐसा करना है। ये प्राचीन समय से चला आ रहा है। इसी प्रकार अब होरे में ही जो एक होरा है वो घंटे के बराबर हमने बताया है। इसी प्रकार तीन होरा एक प्रहर माना जाता है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि तीन होरा अगर बीत गए तो एक प्रहर बीत गया और साधनाओं को पुराने समय में प्रहर के रूप में किया जाता था। इसी प्रकार आठ प्रहर होते हैं एक दिन में, और ये आठ प्रहर एक दिवस यानी एक वार पूरा दिन जिसे कहते हैं उसके बराबर होते हैं। इसी तरह चौबीस होरा यानी आठ तीन चौबीस, ये एक दिवस या एक दिन के बराबर होता है। इसी प्रकार सात दिवस एक सप्ताह होता है, ये तो सभी जानते हैं। चार सप्ताह का एक माह होता है। दो महीने यानी दो माह का एक ऋतु मानी जाती है। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ छह प्रकार की ऋतुएं होती हैं, तो ये छह ऋतुएं होती हैं, इनसे मिलकर के एक वर्ष बन जाता है, जिसमें हम अलग-अलग शिशिर, हेमंत, ग्रीष्म, वर्षा ऋतु ऐसे करते करते आपके पास पूरी छह ऋतुएं जब हो जाती हैं तो पूरा एक साल बीत जाता है। इसी प्रकार सौ वर्ष एक शताब्दी माना जाता है और दस शताब्दी जब हो जाती है तो एक सहस्त्राब्दी इसे माना जाता है। 432 सहस्त्राब्दी जब बीत जाती हैं तो इसे एक युग माना जाता है। इसी प्रकार दो युग जो है एक द्वापर युग के बराबर होते हैं और तीन युग जब बीत जाते हैं यानी 432 सहस्त्राब्दी के तीन गुना, तो ये एक त्रेता युग के बराबर होता है। और चार युग जब बीत जाते हैं तब एक सतयुग बनता है, यानी इतना युग बनता है। इसी प्रकार एक सतयुग, एक त्रेता युग, एक द्वापर युग और एक कलयुग, ये सब मिला करके एक महायुग बनता है। अब बहत्तर महायुग बराबर एक मनवंतर बनता है। ठीक है, तो आप ये समझ रहे होंगे कि अब आपने सुना होगा कि जब माता का तेरहवां अध्याय आता है दुर्गा सप्तशती में, तो वहां मनवंतर के सवर्णी जो राजा थे उनको वरदान दिया गया था कि सूर्य के पुत्र के रूप में आप जन्म लेंगे। आपको, आपने मेरी भक्ति की है, तेरहवें अध्याय को पढ़िएगा श्री दुर्गा सप्तशती के। तो वहां पर वरदान स्वरूप माता जी उन्हें वरदान देती हैं कि आप सूर्य के अंश से जन्म लेंगे और मनवंतर के स्वामी बनेंगे। यानी कि बहत्तर महायुगों के बाद उनका जन्म हुआ होगा और पूरे एक कल्प के वो राजा बने रहे होंगे। इतना बड़ा वरदान माता ने दिया था और समाधि को तो आप जानते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो गई थी। इसी तरह एक हजार महायुग बराबर एक कल्प माना जाता है और एक नित्य प्रलय, एक महायुग यानी धरती का जब जीवन शुरू होता है अंत से लेकर के और फिर प्रारंभ होने तक, इसे एक नित्य प्रलय कहते हैं। यानी एक हजार महायुग जब हो जाते हैं तो एक कल्प बनता है और एक प्रलय एक महायुग के बराबर होती है, यानी धरती का पैदा होना, धरती का फिर नष्ट हो जाना, उसके बीच की स्थिति। इसी प्रकार नैमितिका प्रलय जिसे कहते हैं वो एक कल्प में होती है, यानी देवों का अंत और जन्म। जब देवता उत्पन्न होते हैं और अंततोगत्वा देवता समा जाते हैं, मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, तो इसे नैमितिका प्रलय कहते हैं। प्रलय भी होती है ना हमारे यहाँ, आप जानते हैं कि संसार में अंततोगत्वा प्रलय हो जानी यानी सब कुछ नष्ट हो जाना है। जैसे ब्रह्मांड रचना हुई वैसी तरह नष्ट भी हो जाता है। इसी तरह महालय में जो होते हैं तीन सात सौ तीस के करीब जो है कल्प माने जाते हैं। और एक कल्प मैंने पहले बताया था कि एक हजार महायुग है और एक महायुग जो होता है वो सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग को मिलाकर बनता है। तो जब महाप्रलय होती है तो महाप्रलय होती है सात सौ तीस कल्प के बाद, यानी ब्रह्मा जी सहित जब देवताओं का जन्म और मृत्यु होती है, इसको हम महाप्रलय कहते हैं। यानी जब महाप्रलय होगी तो उस वक्त ब्रह्मा जी का भी अंत हो जाएगा और नए ब्रह्मा जी फिर उसके बाद पैदा होते हैं, जैसे कि हम लोग जानते ही। तो ये यहां से गणना होती, तो आप समझ लीजिए कितना ज्यादा टाइम है, कितना बड़ा समय है। इससे आप समझ सकते हैं कि महाप्रलय के लिए सात सौ तीस कल्प लगते हैं और एक कल्प जो है वो एक हजार महायुग के बराबर है। और एक महायुग कितने उसमें युग होते हैं शामिल? सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग, चारों युग शामिल होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितना अधिक समय हुआ जितने समय तक ब्रह्मा जी जीवित रहते हैं और रचना करते हैं और उनके साथ देवी देवता और जो है उनके साथ जन्म लेते हैं। तो महाप्रलय तक, जब तक परमात्मा महाप्रलय नहीं लाता तब तक का समय इसे कहा जाता है।
इसके अलावा अब हम और भी रहस्यों को जानते हैं हमारे धर्म के संख्यात्मक संख्या के आधार पर किस प्रकार से वर्गीकरण किया गया है। तो हमारे यहाँ नंबर दो यानी दो जातियां मानी गई हैं। हमारे यहाँ दो जातियां कौन सी हैं? एक है नर और दूसरी है नारी। ईश्वर की तरफ से केवल दो ही जातियां बनाई गई हैं। लोगों की एक बहुत बड़ी गलतफहमी है कि धरती पर ईश्वर ने विभिन्न प्रकार की जातियों की रचना की है। यह मनुष्यों के द्वारा जातियां बनाई गई, लेकिन ईश्वर की तरफ से केवल दो ही जातियों की रचना की गई, एक था नर और दूसरी थी नारी। आप किसी भी जीव में देखिए, एक नर है, दूसरा नारी है। यह रचना ईश्वर की तरफ से, यानी ईश्वर ने केवल दो ही जातियां बनाई। हम लोगों ने उन्हें कितने भागों में बांट करके स्वयं अपना सर्वनाश कर लिया। और इसी वजह से हमारी सनातन धर्मी इतनी ज्यादा जातियों में बटे हुए हैं जिसमें एकता होना ही संभव नहीं दिखता है। और इसी एकता के ना होने के कारण कोई भी बाहरी देश का व्यक्ति आता है, हमारे देश को गुलाम बनाता है और हम आपस में ही तब तक लड़ते रहते हैं और फिर 700 साल की गुलामी देखते हैं। तो जीवन को, रहस्यों को अगर समझ में आ जाए और sanatan dharma के रहस्य को आप जान लें तो केवल एक पॉइंट डाल लेने मात्र से भी हम जीवन को बहुत अच्छा और सुदृढ़ बना सकते हैं। तो समझ गए आप कि जीवन में ईश्वर की तरफ से दो ही प्रकार के लिंग बनाए गए हैं, एक नर और एक नारी, यानी एक स्त्रीलिंग और एक पुरुष लिंग। यही दो जातियां भी मानी जाती हैं। हिंदू धर्म में दो पक्ष माने जाते हैं, एक शुक्ल पक्ष और एक कृष्ण पक्ष, जिसको हम अंधियारा पक्ष और उजाला पक्ष दोनों के नाम से जानते हैं। दो प्रकार की पूजाएं की जाती हैं, एक वैदिक प्रकार की और दूसरी तांत्रिक प्रकार की। तो हम दो तरह की पूजाएं करते हैं, एक वैदिक पद्धति से पूजा करना है और एक तांत्रिक पद्धति से पूजा की जाती है। दो अयन माने जाते हैं, एक उत्तरायण होता है और एक दक्षिणायन होता है। इसी प्रकार तीन संख्या में तीन देव माने जाते हैं, यानी ब्रह्मा, विष्णु और महेश, यानी भगवान शंकर, शिव। इसी प्रकार तीन देवियां हैं, महासरस्वती, महालक्ष्मी और महाकाली। और इसी प्रकार तीन लोक हमारे यहाँ माने जाते हैं, पृथ्वी, आकाश और पाताल, जिनके आधार पे हम जब भैरवी माता की पूजा करते हैं तो त्रिपुर भैरवी के रूप में करते हैं। तो वही तीन रूपों में वहां अलग-अलग, एक पृथ्वी भैरवी, एक आकाश भैरवी और एक पाताल भैरवी। आकाश का मतलब स्वर्ग से है।
तीन गुण होते हैं हमारे यहाँ, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण। जब हमारे यहाँ संकल्प भी लिया जाता है दुर्गा सप्तशती के आधार पे या फिर किसी भी साधना में या फिर गुरु mantra के जाप में भी, तब भी हम तीनों में से एक गुण को चुनते हैं अपनी साधना के लिए। तीन स्थितियां भी होती हैं, ठोस, द्रव और गैस यानी कि वायु। तीन स्तर होते हैं, प्रारंभ, मध्य और अंत। तीन जिंदगी के पड़ाव माने जाते हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा। तीन प्रकार की रचनाएं मानी जाती हैं ईश्वर द्वारा, एक देवता, दूसरे दानव और तीसरे मानव। तीन अवस्थाएं मानी जाती हैं, जागृत, मृत और बेहोशी। तीन काल माने जाते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। शरीर के अंदर तीन प्रकार की गुप्त नाड़ियां मानी जाती हैं, ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना। तीन प्रकार की संध्याएं मानी जाती हैं, प्रातःकालीन संध्या, मध्यकालीन संध्या और सायंकालीन संध्या। तीन प्रकार की शक्तियां मानी जाती हैं, इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति। अब चार की संख्या में हम चार धामों को मानते हैं, जैसे बद्रीनाथ धाम, जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम और द्वारिका। चार मुनि हैं, सनत, सनातन, सनंद और सनत कुमार। चार वर्ण माने गए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। चार नीति मानी गई हैं, साम, दाम, दंड और भेद। चार वेद माने गए हैं, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद। चार स्त्रियां मानी गई हैं, माता के रूप में, पत्नी के रूप में, बहन के रूप में और पुत्री के रूप में। चार युग माने गए हैं, सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग, कलयुग। चार प्रकार के समय माने गए हैं, सुबह, शाम, दिन, रात। चार अप्सराएं मुख्य मानी गई हैं, उर्वशी, रंभा, मेनका, तिलोत्तमा। चार प्रकार के जीवन में गुरु आते हैं। यह महत्वपूर्ण है कि चार गुरु कौन से होते हैं, और यह होते हैं सबसे पहली गुरु माता, दूसरे गुरु पिता, तीसरे गुरु शिक्षक जो आपको पढ़ाते हैं लिखाते हैं, और चौथे गुरु होते हैं आध्यात्मिक गुरु। जैसे कि आध्यात्म की शिक्षा देने वाला गुरु माना जाता है और यही मोक्ष की प्राप्ति करवाता है और जीवन का सार समझाता है, इसलिए आध्यात्मिक गुरु को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है। चार प्रकार के प्राणी माने जाते हैं, जलचर, थलचर, नभचर और उभयचर।
यानी कि जल में रहने वाले, जमीन पर रहने वाले, आकाश में उड़ने वाले और उभयचर यानी जो जल में भी रह सके और थल में भी रह सके और उड़ने की भी क्षमता किसी किसी के पास होती है। चार प्रकार के जीव होते हैं, अंडज, पिंडज, स्वेदज और उद्भिज। चार प्रकार की वाणियां होती हैं और ये चार वाणियां हम ओमकार, आकार, उकार और मकार के माध्यम से मानते हैं, जिसको हम पूरा ओम मंत्र बोलते हैं। चार आश्रम माने गए हैं, ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम, संन्यास आश्रम, जिसको आप जानते ही हैं कि शुरुआत के जो 25 वर्ष की अवस्था होती है, क्योंकि पुराने समय में 100 वर्ष के जीवन माना जाता था, आज की स्थिति के हिसाब से अगर देखा जाए तो हम इसको 20-20 वर्ष का मान सकते हैं। तो 20 वर्ष ब्रह्मचर्य, 20 वर्ष गृहस्थ, 20 वर्ष वानप्रस्थ, 20 वर्ष का संन्यास। आखिरी के समय को संन्यास में बदल लेना चाहिए। इसीलिए आखिरी समय में हमें सात्विक संकल्प ही लेना चाहिए ताकि हमें मोक्ष की प्राप्ति हो सके। चार भोज्य पदार्थ माने जाते हैं, खाद्य यानी खाने योग्य, पेय यानी पीने योग्य, लेह माने और शोष्य वाले, चार प्रकार के होते हैं। और इसी प्रकार के हिंदू धर्म में चार पुरुषार्थ माने गए जो बहुत महत्वपूर्ण है। जीवन इन्हीं पुरुषार्थ, पुरुषार्थ का मतलब होता है पुरुष होने का अर्थ, यानी कि अगर हम मानव रूप में जन्मे हैं तो हमें ये चारों चीजें प्राप्त करनी ही करनी है। तो इसमें पहला होता है धर्म, दूसरा होता है अर्थ, तीसरा होता है काम, चौथा होता है मोक्ष। धर्म का मतलब धार्मिक कार्यों से संबंधित, अपने जो भी लक्ष्य निर्धारित करते हैं आप जीवन में उनको पूरा करना धार्मिक तरीके से और अपने आध्यात्मिक तरीके से। अर्थ मतलब नियंत्रित होकर के रुपए पैसे कमाना, सुख समृद्धि लाना अर्थ कहलाता है। काम मतलब अपनी संतान की उत्पत्ति करना और वंश परंपरा को आगे बढ़ाना, उसमें प्रेम, सौंदर्य सारी चीजें शामिल होती हैं, पत्नी और मोक्ष जो चौथा स्तंभ है, यानी कि ये सब तो आपने कर लिया लेकिन हमने मोक्ष नहीं किया तो बार-बार आप जीवन में भटकते रहेंगे और बार-बार जन्म लेते रहेंगे, इसलिए मोक्ष चौथा और सबसे बड़ा माना जाता है। चार वाद्य माने जाते हैं, तत्, शुचिर, अनवद्य और घन। इसी प्रकार पांच नंबर जो होता है उसमें पांच तत्व होते हैं, पृथ्वी, आकाश, अग्नि, जल, वायु। पांच देवता होते हैं, गणेश, माँ दुर्गा, विष्णु, शंकर और सूर्य। पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं, आंख, नाक, कान, जीभ और त्वचा। इन्हीं ज्ञानेंद्रियों से हम जीवन का अनुभव लेते हैं। पांच कर्म होते हैं, रूप, रस, गंध, स्पर्श और ध्वनि। इसके माध्यम से हम रहस्यों को समझते हैं जीवन में क्या हो रहा है। पांच उंगलियां, अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका, कनिष्ठिका। पांच प्रकार के उपचार होते हैं पूजा में, गंध, पुष्प, धूप, दीप और नैवेद्य। पांच अमृत होते हैं, दूध, दही, घी, शक्कर।
और शहद। पाँच प्रेत माने गए हैं, भूत, पिशाच, वेताल, कुष्मांड और ब्रह्म राक्षस। पाँच स्वाद माने गए, मीठा, चरखा, खट्टा, खारा, कड़वा। पाँच वायु हैं, प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान। पाँच इंद्रियाँ मानी गई, आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा और मन। पाँच वटवृक्ष हैं, जिसमें सिद्ध वट जो उज्जैन में माना जाता है, अक्षय वट Prayagraj में है, बोधिवट बोधगया में है, वंशीवट ये वृंदावन में है, साक्षीवट ये गया में है। पाँच पत्ते आम, पीपल, बरगद, गूलर और अशोक का माना गया। पाँच कन्याएँ मानी गई, अहिल्या, तारा, मंदोदरी, कुंती और द्रौपदी। छह ऋतुएँ हैं, शीत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, वसंत और शिशिर। छह ज्ञान के अंग हैं, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। छह कर्म हैं, देव पूजा, गुरु उपासना, स्वाध्याय, संयम, तप और दान। ये छह कर्म अवश्य करने चाहिए जीवन में। छह दोष होते शरीर में, काम, क्रोध, मद, लोभ, मोह और आलस्य। सात छंद हैं, गायत्री, उष्ण, अनुष्टुप, बृहति, पंक्ति, त्रिष्टुप और जगती। सात स्वर हैं, सारे गामा पाधानी। सात सुर हैं, षडस, ऋषभ, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद। सात चक्र हैं, सहस्त्रार चक्र, आज्ञा चक्र, विशुद्ध चक्र, अनाहत चक्र, मणिपुर चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र और मूलाधार चक्र। सात वार हैं, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। सात मिट्टियाँ होती हैं, गौशाला की मिट्टी, घुड़साल की मिट्टी, हाथीसाल की मिट्टी, राजद्वार की मिट्टी, बाम्बी की मिट्टी, नदी संगम की मिट्टी और तालाब की मिट्टी। सात द्वीप यानी सात महाद्वीप कहे जाते हैं, जिसमें जम्बू द्वीप जिसको एशिया कहते हैं, प्लक्ष द्वीप, शालमीय द्वीप, कुश द्वीप, क्रौंच द्वीप, शाक द्वीप, पुष्कर द्वीप। ये आज के सात महाद्वीप मान सकते हैं आप। सात ऋषि में वशिष्ठ, विश्वामित्र, कण्व, भारद्वाज, अत्रि, वामदेव और शौनक हैं। सात ऋषि में वशिष्ठ, कश्यप, अत्रि, जमदग्नि, गौतम, विश्वामित्र और भरद्वाज माने जाते हैं। सात धातु हैं शरीर की, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और वीर्य। यही हमारा शरीर इन्हीं सात धातुओं से बना होता है। यानी शरीर में रस भी है, रक्त भी है, मांस भी है, मेद भी है, अस्थि भी है, मज्जा भी है और वीर्य भी है। सात रंग है, बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। सात पाताल है, पाताल लोक सात हैं, इसमें अतल, वितल, सुतल, तलातल, महातल, रसातल और अंत में सबसे नीचे पाताल। सात पुरियाँ हैं, मथुरा, हरिद्वार, काशी, अयोध्या, उज्जैन, द्वारका और कांची। सात धन्य हैं, धान जिसे कहा जाता है, जिसमें उड़द, खाने योग्य पदार्थ में उड़द, गेहूँ, चना, चावल, जौ, मूंग और बाजरा।
आठ मातृका मानी जाती हैं, यानी माताओं के आठ स्वरूप माता रूप में ब्राह्मी, वैष्णवी, माहेश्वरी, कौमांद्री, ऐन्द्री, वाराही, नारसिंही और चामुंडा। आठ लक्ष्मियां मानी जाती हैं। आदिलक्ष्मी, धनलक्ष्मी, धान्यलक्ष्मी, गजलक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, वीर लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी और विद्या लक्ष्मी। आठ वसु माने जाते हैं। अप, ध्रुव, सोम, धर, अनिल, अनल, प्रत्युष और प्रभास। आठ सिद्धियां मानी जाती हैं। अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकम्य, ईश्वत्व और वशित्व। आठ धातुएं मानी जाती हैं। सोना, चांदी, तांबा, सीसा, जस्ता, टिन, लोहा और पारा। नव दुर्गा मानी जाती है। नौ नंबर में शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंदमाता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी और सिद्धिदात्री। नवग्रह होते हैं सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु। नवरत्न होते हैं हीरा, पन्ना, मोती, माणिक्य, मूंगा, पुखराज, नीलम, गोमेद और लहसुनिया। नवनिधियां मानी जाती हैं। पद्मनिधि, महापद्मनिधि, नीलनिधि, मुकुंद निधि, नंद निधि, मकर निधि, कच्छप निधि, शंख निधि और सर्वमिश्र निधि जिसे कहते हैं। अब दस नंबर में दस महाविद्याएं आती हैं। काली, तारा, षोडशी, भुवनेश्वरी, भैरवी, छिन्नमस्ता, धूमावती, बगलामुखी, मातंगी और कमला। दस दिशाएं होती हैं। पूर्व दिशा, पश्चिम दिशा, उत्तर दिशा, दक्षिण दिशा, आग्नेय दिशा, नैऋत्य दिशा, वायव्य दिशा, ईशान दिशा, ऊपर और नीचे। दस दिक्पाल माने जाते हैं जो रक्षक होते हैं अलग अलग। पालक माने रक्षक होता है, एक लोक का पाल होता है, यानी कि अपने अपने लोकों के जो स्वामी हैं। इंद्र हैं, अग्नि है, यमराज है, नैऋत्य है, वरुण है, वायुदेव है, कुबेर है, ईशान है, ब्रह्मा है और अनंत है। दस अवतार माने जाते हैं विष्णु जी भगवान के हैं। मत्स्य, कच्छप, वराह, नरसिंह, वामन, परुष, राम, कृष्ण, बुद्ध और कल्कि। दस सतियां हैं, यानी दस सती स्त्रियां मानी जाती हैं, जिसमें सावित्री, अनुसुईया, मंदोदरी, तुलसी, द्रौपदी, गांधारी, सीता, दमयंती, सुलक्षणा और अरुंधति हैं। तो ये हमारे संख्यात्मक रहस्य हैं एक से लेकर के दस तक के, जिसके माध्यम से हम जान सकते हैं कि आखिर क्या है इन संख्यात्मक रहस्य हमारे पुराने समय के sanatan dharma से।
जिसमें हम काष्ठा यानी सेकंड का भी चौंतीस हजारवां भाग से लेकर के और महाप्रलय यानी 730 कल्प, जिसमें हम जानते हैं 730 कल्प जो होता है 1000 महायुग के बराबर होता है और जिसमें एक महायुग सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग को मिलाकर बनता है। तो इतने छोटे से लेकर इतने विशाल तक हमारा धर्म, sanatan dharma फैला हुआ है। आपको गर्व होना चाहिए कि आप इस धर्म के रक्षक बन के आए हैं और इसे फैलाना अब आपका सबसे बड़ा उद्देश्य होना चाहिए। अपनी इस परंपरा को अपने साथियों में बांटिए, अपने आसपास के लोगों को बताइए और sanatan dharma से जुड़िए, sanatan dharma को फैलाइए और इसी में हम चारों पुरुषार्थों को प्राप्त करके न सिर्फ जीवन के सारे सुखों को प्राप्त कर सकते हैं, बल्कि अंततोगत्वा मोक्ष प्राप्त करके इस पूरी मायामय जगत से अपने आप को अलग भी कर सकते हैं। तो यह था आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।